नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Acchi Tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी घर में किसी की मौत हो जाए तो रिश्तेदार सिर क्यों मुंडवाते हैं। जानिये असली वजह। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। मृत्यु के बाद की दुनिया के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। हिंदू धर्म में मौत के बाद के जीवन, अगले जन्म की यात्रा, इससे जुड़े पाप पुण्य, रीति रिवाज इत्यादि चीजें विस्तार से बताई गई है। परिवार में जब किसी की मौत हो जाती है तो परिजन उसकी आत्मा की शांति और मुक्ति के लिए कई तरह के रीति रिवाज करते हैं। मौत के पश्चात होने वाले रीति रिवाजों में परिजनों का बाल देना यानी मुंडन कराना सबसे अहम माना जाता है। सिर मुंडवाने की ये प्रथा काफी पुरानी है। ऐसे में क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर किसी के मरने के बाद सिर क्यों मुंडवाया जाता है? इसका जवाब आपको garuda purana में मिल जाएगा। इसमें व्यक्ति के मरने के बाद बालदान करने के कुछ अहम कारण बताए गए हैं। बालों से संपर्क जोड़ने की कोशिश करती है आत्मा। garuda purana की माने तो मरने के बाद मृतक की आत्मा अपना शरीर आसानी से नहीं छोड़ती है। वह यमराज से बार-बार विनती कर यमलोक से वापस आती है। यहाँ वे अपने परिजनों से संपर्क करने का प्रयास करती है। वह यह संपर्क परिजनों के बालों की मदद से करती है। यही वजह है कि परिजन सिर मुंडवा लेते हैं। वे चाहते हैं कि आत्मा उनके मोह से मुक्त हो जाए। प्रेम और सम्मान जताने को मुंडवाते हैं। सिर सिर मुंडवा कर परिजन मृतक के प्रति प्रेम और सम्मान जताते हैं। वह मृतक के प्रति कृतज्ञता दर्शाते हुए अपने बाल कटवा लेते हैं। बालों के बिना सुंदरता अधूरी मानी जाती है। ऐसा कर वह मृतक के प्रति अपना बलिदान दिखाते हैं। साफ सफाई के लिए मरने के बाद व्यक्ति के शव में बैक्टीरिया पनपने लगते हैं। जब हम किसी का अंतिम संस्कार कर लौटते हैं तो शव के संपर्क में आते हैं। इससे जीवाणु हमारे शरीर और खासकर बालों में चिपक जाते हैं। नहाने के बाद भी बालों से जीवाणु जाते नहीं हैं। ऐसे में सिर और चेहरे के बालों को हटवा दिया जाता है। सूतक समाप्त करने के लिए जब परिवार में किसी बच्चे का जन्म होता है या फिर किसी की मृत्यु होती है तो सूतक लग जाता है। मतलब कुछ दिनों तक उस परिवार को अशुद्ध माना जाता है। इस स्थिति में सिर मुंडवा कर घर का सूतक खत्म हो जाता है। शिखा नहीं काटते हैं। किसी की मृत्यु के बाद परिजन सिर मुंडवाने और दाढ़ी बनवाने का काम करते हैं, लेकिन सिर मुंडवाते समय शिखा यानी चोटी कभी नहीं काटी जाती है। इस चोटी को हमेशा रखा जाता है। हिंदू धर्म में चोटी को काटने का प्रावधान नहीं है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।